मैं सोनम गुपता, बेवपा नहीं, किसी की पत्मी है मैं सोनम गुपता, मैं बेवपा नहीं, किसी की बेटी है मैं सोनम गुपता, किसी की माँ हूँ, पर बेवपा नहीं हूँ मैं सोनम गुपता हूँ, बेवपा नहीं हूँ, किसी की देह हूँ किसी सिर्फिरेंने किसी करिंसी लोटमें इसे लिखा आजे बढ़ाए कुछ ओर लोगोंने इसी तरह का कुछ लिखा उन्होंने लीटके आगे बताया और शायद उसमें थुद जिसने पहली बार इसे लिखा था इसे आगे बताया एक तमाशा आसा शुरू हो गया सोनम गुप्ता बेवक्ता तरे उसी नुख से लेकर सोचल मीडिया तक कुछ लोग तमाशाई बने और कुछ लोग इस तमाशे को चट्खारे लेकर देखने वाले तमाश भी लेकिन क्या उन्हीं के घर में इसी नाम भी कोई माँ पत्मी बहन या बेटी होती तो उन्हें यू चट्खारे लेना या इसे यू आगे बनाना कवारा होता ज़रा सोची ले नवस्कार जीके 247 डेख रहे हैं आप मैं हूँ प्यांकाप के साथ खास पेशकष में आप सभी का स्वाज़त है लेकिन खास पेशकष आज कुछ ऐसे खास है क्योंके एक नाम से जुड़ी है नाम के साथ साथ उस नाम का प्रमान भी हुआ और कैसे वो नाम बदनाम हुआ इस पर होगी सारी बहस लेकिन बहस की शुवाज से पहले बताएंगे आपको कौन है वाज साथ खास स्टूडियो में जो हर लेंगे इस बहस में हिस्सा एक नाम जिसे पूरी दुनिया में बदनाम करने की कोशिश हो रही है या सिर्फ एक महद अपवा है या फिर ये नाम मजाग बन कर रहे गया है इसी के आज पास बहस होगी और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर अनुजा कपूर अनुजा कपूर इसलिए क्रिमिनल साइकोलोजिस्ट है साथी साथ लॉयर है क्रिमिनल और साथी साथ ओनरी पुलिस ऑफिसर शुरूआत करेंगे बहस के लेकिन जान ले आकर ये मुद्दा कहां से शुरू हुआ कहां तक पहुँच गया है किसी के नाम को बदनाम करने का इस सलसला ये रिपोर्ट आप देखिए फिर बहस की शुरूआत सोनम गुपता आखर क्या है सोनम गुपता की बेवफाई का सब्सक्राइब आखर क्यों कुछ सी घंटों में सारी दुनिया के लिए पहली बन जया गी नाम आखर क्यों रुप गूगल पर ये नाम जालकर सोनम को धूटने की कवायत में लग गए है सवाल कई है लेकिन इनकी शुरूआत कैसे हुई ये सबसे एहन सवाल है दिरसल इस कहानी के शुरूआत हुई एक फुरानी दस के नोट से ये नोट सोनम गुपता की कहानी के वो बेजुबान सिपाही है जिनोंने रातो रात सोनम का नाम हर शक्स की जुबान पर ला दिया हर नोट पर एक ही बात थी कि सोनम गुपता बेवफा है आप 10 का नोट देखें, 100 का नोट देखें और 2000 की नए नोट पर भी वही शब्द कहीं कहीं तो 10 का सिक्का भी नहीं बक्षा गया है और फिर विदेशी करंसी पर भी सोनम की बेवफाई के चर्चे देखने को मिले और इन सब के बाद तो सोनम राष्टे से अंतराष्टे मुद्दा बन गई सोनम कौन है? किसी को नहीं पता सोनम ने किस से बेवफाई की? किसी को नहीं पता लेकिन फिर भी सभी लोग बाद सोनम की बेवफाई की कर रहे है हर शक्स बस इतना ही जानता है कि सोनम गुपता बेवफा है सोनम गुपता की इस कहानी में मोहौल कुछ ऐसा बनाया कि कई नोतों पर सोनम के नाम से जवाब भी आने लगे है सोनम गुपता की बेवफाई इस कदर सोशल मीडिया पर फैली कि ट्विटर पर सोनम गुपता की बेवफाई ट्रेंड करने लगा आज हालात कुछ ऐसे हैं कि हर जगा सोनम की बेवफाई के चर्च जहीं है जो करिंसी को साप सुतरा रखने पर भी भारी पड़ गए है क्योंकि सोनम की इस सर्फिरे आशिक ने करिंसी को ही खराब करना शुरू कर दिया है सोनम गुपता की बेवफाई पर कहीं जोक बनने लगे हैं तो कहीं सोनम गुपता एब भी लॉंच किया गया ताकि बेवफाई का पर सेंटर्स निकाला जा सके इतना ही नहीं सोनम गुपता की बेवफाई ने वालबुच फिल्मों में दीस जब इंकबादी कुझ आप संजे इस तरीके को बहतर से कि किसी के नाम के साथ आप किसी बात को जोड़ कर क्या सोचल मीडिया में हवा बना कर आप पीछे हट सकते हैं क्योंकि अनुजा ये बहुत देखा गया है आम बात होती ए सोचल मीडिया पर किसी चीज को आगे शेयर कर देना, कमेंट कर देना, पोस्ट कर देना और फिर लोग पीछे हट जाते हैं और एक भेर चाल सल पड़ती है इस मामने को किस तरह से देखा जाए कि यहां लोगों ने जब शेयर करना शुरू किया तो मामना 10, 2000 के टोट नहीं डॉलर तक पहुँच गया है मामना देखिए पहले कर हम यही समझेंगे कि आज हम शो कर रहे हैं सबसे बड़ा जो एक feeling उसको accomplishment की तो उसी लड़के को होगी कि आज मैं यहां तक पहुँच गया तो रातो रात उसको fame मिल गया तो जब आप कहीं पर भी देखेंगे जहां पर रातो रात fame से related को भी बात होती है तो वो चीज viral हो जाती है वो चाहे social media हो या कोई ही चीज रहे तो वहां पर यह लोग viral कर देते हैं हम लोग अपने अब यह चीज क्यो viral हुई हम लोग अपनी जिन्दगी में इतने मश्रूफ रहते हैं और इतने बिजी रहते हैं और इतने टेंस वहते हैं जब इस तरीकी की कुछ चीजें आती हैं off the jokes आते हैं सरदारों पर आते हैं सुनों गुक्ता के ओपर आ गए मोधी पर चल रहे हैं केजरी बाल पर चलते हैं तो क्या हुआ है कि हम अपने आपको थोड़ा सा ease out कर देते हैं पर एक समझने वाली बात सब्सादा ये है कि आप ease out तो करते हैं पर कहीं न कहीं आप दूसरे को defame कर रहे हैं ये बहुत सोचने और समझने की बात है कि defamation के साथ जो itself is a criminal offense आप उसको कहीं न कहीं defame कर रहे हैं आप उसकी personality को उसकी modesty को आप again hinder कर रहे हैं और apart from that आप कहीं न कहीं ये एक एक तरीके का जो mental torture mental trauma nervous breakdown जिसका ये नाम है वो ये सहरे ही होगी किसने किसको हक दिया किसने किसको हक दिया कि आप इस तरीके से उसकी बातों को या उसकी बेवाफाई है या नहीं ये कोई convicted नहीं है है या नहीं आप उसको note के उपर लिख रहे हैं आपका ये personal matter था दूसरी बात personal matter होने के बावजूद भी उसको इस तरीके से currency के उपर लिखना जो government की property है ये crime है again this is an offense आप इसको खराब कर रहे हैं आप property को खराब करते हैं ये सिर्फ आज यहां तक ही नहीं है जो चीज हम लोग देखते हैं प्रयांका कि ये monument के उपर भी नाम लिख देते हैं पेड़ों की बाप के उपर नाम I love you आपने ये bathrooms के अंदर मुझे लगता है कोई भी इससे अचूता नहीं है bathrooms के दर्वाजे के पीछे कितने अपशब्द लिखे होते हैं और कितनी गंदी बाते लिखी होती है ये सब चीजें आप खराब कर रहे हैं बहुल को ये कोई अच्छा काम नहीं है ये कोई शाबाशी देने वाला काम नहीं है और अगर आज हम लोग यहां बैठ कर इस चीज के लिए बात कर रहे हैं तो हम आपको शाबाशी नहीं दे रहे हैं हम आपको ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जो आप कर रहे हैं ये एक psychologically आप बिमार हैं अगर आप इस तरीकी की चीज़ पे this is not fun क्योंकि अगर ये fun होता आप खुद अपने पर बरदाश्ट नहीं कर पाएंगे इस इसी बात पर मैं आना चाहते हूं कि जिस इंसान ने इसकी शुरुवात की ये सब कुछ लिखकर कहां गयब हो गया कोई नहीं जानता उसे ढूनने की कोशिश कोई नहीं कर रहा लेकिन ये मानसिक्ता क्या है अगर आप एक लड़की के नाम के साथ ऐसा नाम जोड रहे हैं जिसको आप दिन रात अपवा करिए मजाख समझे लेकिन उस पहलू को सब भूल गए कि ये अपवा है ये मजाख है हर को इसको पोस्ट कर रहा है ये मानसिक्ता क्या है जब आपने शुरू कर दिया और आपने ये नहीं देखा कि उसके पीछे कितना बड़ा बवंदर आजाएगा उस लरकी का जीना दुश्वार हो जाएगा जिसका नाम आपने लिखा क्या मानसिक्ता होती है उन लोगों की जब ये शुरूआत होती है देखिए मानसिक्ता मैंने पहली बताया कि उसको उसको तो ये नहीं मालूम का कि वो फेम में आ जाएगा ये फेम एक नेगिटिव फेम है अगर आप सुन रहे हैं जिन्होंने लिखा है वो जानते हैं ये एक नेगिटिव फेम है और नेगिटिव फेम जो है वो कभी ये अच्छी नहीं होती है और आप ये बात ये भी देखिए कि इसके अंदर psychological issue ये आता है possible है possible है कि वो उससे प्यार करती होगी और वो सकता है again one-sided love हो possible है कि उसकी शादी हो गई possible है कि उसने कभी उससे प्यार किया ही नहीं किसी और को प्यार करती हो तो आपका जो कुछ भी है वो आपको internal matter है आप counseling लीजिए न आप ड्राइजी doctor के पास अपना इलाज करवाईए उस चीज को आप अपने घरोली चीज को या अपनी personal life को आप note के उपर क्यों लिख देते हैं और यह से यही नहीं बहुत लोग बहुत कुछ लिखते है note के उपर वो currency इस तरीके से invalid हो जाती है currency के उपर लिख देने से आप अपने आप को यह व्याख्या कर रहे हैं कि मैं बहुत कमज़ूर हूं I am a coward person और जित्मा में लिखा है मैं यही कहूंगी कि एक भेड़चा चलाई आपने अब इंसान के यौनी में होते हुए इतने समझदार होते हुए आप भी वही काम कर रहे हैं जो उसने किया आप जानते हैं सोनम गुपता को और जो सोनम गुपता है जितनी बाकी लड़किया है सरे यही नहीं है अपर अंका मुझे यहां तक पता चला था कि पार्लर के अंदर 50% discount काफे किसी में है काफे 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 क साइबर क्राइम के बारे में बात करते हैं. इस तरह से लोगों ने मजाग बनाया, इसको अपवा बना दिया, वो किसी की बहन, किसी की बेटी या बहू, किस रिष्टे में रही होगी, और लोग उसे किस नगास से देख रहे होंगे, इस पर आपने परदा डाल दिया. ये तस्वीर आप देखिए, कैसे लोगों ने मजाग उड़ाया, जह हम परताल करने निकले, टीम बाहर पहुँची, तो क्या कुछ देखा, सोनब गुपता को लेकर कैसे कैसे मजाग, किस तरह के लहजे में किये गए? ट्रेंड शुरू हुआ भी रिसेंटली, ये बिल्कुल यूजलेस है, औपसॉलीट है, क्योंकि इसा कोई मतलब नहीं है, कोई भी एक आदमी कुछ भी लिख देता है, उस पर ट्रेंड बनते जाते हैं, ट्रेंड जैसे उन्हें चीजिए जिससे अवेरनेस पहले, वही वाले, जैसे लोग भी कह रहे हैं, लेकिन इसा कोई मतलब नहीं है, मतलब ससाइटिए को कुछ मिल नहीं रहा है, तो मतलब यसी बेकार शीजिए करने से कोई भी फाइदा नहीं है, इसलिए मैं आपके सारे विवस को यह कहूंगा, कि इन सब टेंड के पीछे ना जाएं, और इस ते दूर, आपता इसलिए, से बेंड पाइव गिलब के एखना, जर्फ टेंड कोई मतल जाए इंडिया इंडिया में एक के बीचे लोग भागता है, तो वो भी सब एक दूसरे के पीछे बागरें, अनुझो फ़िए नहीं पता ब्रे的 有पाह भी, तो दिखिए मुस्कुराहट है अनुजा जिस तरह से जाहिर हो रहा है कि मुस्कुराने वालों को अंदाजा नहीं है इस बात का कि किसके बारे बातित हो रही है अगर उनकी अपनी कोई जानने वाली अपनी बहन होती तो शायद गुसा चरम पर होता मतलब वहाँ जो बौकलाहट दिखनी चाहिए जो लोगों को समझ में आना चाहिए कि आप किसी के बारे बात्चीत करते हुए किस हद तक जा सकते हैं तमाम वो लोग जो उस लड़की को जानते भी नहीं वो भी पार्चिसिपेट कर रहे हैं तो क्या समझा का इस बात से कि लोगों को सिफ अपने से मतलब है अपने से मतलब है बात यह है कि उनको मतलब किसी से भी नहीं है उन्हें अच्छे लिए किसी से मतलब नहीं है मैंने क्या का है हर एक आदमी अपने अप तो लोगों ने थोड़ा इज आउट कर दिया दिखिए आपको अगर इज आउट करना है उसके तरीके जो है वो कपेश नमा का कॉमेडी देखिए आप कॉमेडी पिक्चर देखिए आप जोग से बात करते हैं कोशिश कीजिए आप किसी को टार्गेट नहीं कीजिए क्योंकि जब आप जिस आदनी को टार्गेट करते हैं तो उसके बाद वो बंदा जो है कही न कही अपने अंदर दस मौत मरता है आप यह संजी कि आगर आपके उपर मैं जोग बना दू इस वकार तो आपको टार्गेट कर दू आपके नाम के साथ दस बारी आप यही सोचे कि आपको कितना बुणा लगता है जब आपके नाम को डिरेक्ली को प्रिनाउंच भी ठीक से नहीं करता है कितना बुणा लगता है आपको जिन्दा रहते या आपकी existence ख़बन कर देता है आपके नाम को बार बार किसी और के नाम से आप दो बनी जासे उसको टोकेंगे आप उसको कहेंगे कि आप मेरा नाम तो ठीक से बात करो और यहां पर आप किसी के नाम को इतना ज़ादा बदनाम कर दें कि वो लड़की खुद इसकी उसकी personal life है आप उसके privacy में हंडर नहीं कर सकते है और as a lawyer I would say that कि इस चीज का स्यों मोटो रिया जा सकता है और इसके लिए प्रिशन फाइल करी जा सकती है या there can be a PIL which can be formed for all the girls who are starting the names with Sonam as their first name और Sonam Gupta and it can be put there बट मुझे ये मुझे नहीं लगता कि हमारे जो ये तो वही है लड़ने के उपर बात है कि हम यहाँ पर उनकी क्योंकि लड़कियों के लिए हम लोग लड़ सकते हैं बट ये admissible होगा कोट में कि नहीं क्योंकि मुझे जहां तर लगता हमारे judges better learner है कि वो इस बात को नहीं इस बात को समझेंगे कि भई this is a topic to be discussed even क्योंकि आप इस बात को समझें unnecessarily इस चीज का hype हो रहा है ये तस्वीरे पहले देश ने देखी है जब उबाल था कि आप शीला की जवारी सौंग आगया बुनी बदनाम इस बात के गालों का स्तेमाल मत करिये तो आज जमीर नहीं चाग रहा लोगों का कि आप एक लड़की के नाम को सोशल मेडिया पर हवा बना रही है आप उसके आसपास इतनी बाते कर रहे हैं कि उस लड़की का जीना दुश्वार हो जाए जो समाध उसको जानता है वो किस निगाहों से देखेगा उसको इस बास का बोध भी नहीं है उनको वो इसलिए नहीं है क्योंकि उनसे रिलेटिट नहीं है वो कुछ लोगों के पास काम धन्धा तो है नहीं तो इसलिए वो क्या करते है लेकिन мजब क्या इस पेख हवा माना जाय कि जब आपका मन क्या तब आप बूलेंगे जब हवा नहीं बन रहे है तो आप नहीं बोलेंगे और demonetization के अंदर अपने आपको इन लोगों ने थोड़ा सा ease out किया है ये जोग के साथ जोग के पहल में दिमाग use नहीं किया किसे ने अब आप ये इस चीज को लेकर आ रहे हैं आपने मोहिम चलाई है आपने इस चीज को through media इस चीज को सामने ला रहे हैं किसी की personal life पर इस तरिकी का ताना किशी मत कैसा कीजिए लिखा मत कीजिए एक आप currency खड़ाब कर रहे हैं monument खड़ाब करते हैं अपने आप में आपने पढ़ाई की हैं आप इतने समझदार हैं आप इस चीज की चीज के लिए आप एक भेड बन जाते हैं आप sheep की तरह आगे पीछे इस तरीके से घुमना शुरू कर देते हैं without using your brain I think you are much better off, आप लोग बहुत अच्छा कर सकते हैं Rather than इस चीजों के अंदर currency को खराब करें और ये सब चीजों में बहार जाएंगे तो आप इस चीजों के कोई चीज़ें नहीं करते हैं मुझे लगता है या हर चीज हम लोग मीडिया में बैठकर ही क्यों बोले या आप लोग खुद अपने आप में नहीं समझ सकते हैं कि आपको किस तरीके से society को किस तरीके से आगे किस front पे जाना चाहिए क्यों आप और मैं हम लोग हमेशे हर चीज को हम लोग मीडिया के तरूँ awareness लेकर आएं यह चीज़े तो खुद समझदार हैं आप अपने बच्चों को पर मना कीज़ें और खुद भी मना कीज़ें कि इस तरह से हम तो नहीं किताबों के ओपर भी लिखने को कर सकती हैं आप इसके लिए आप अपना डी फिर्म पर आप अपना रिट प्रेटिशन फाइल कर सकती हैं और इसके लिए आप कोट में जरूर एक बार स्टैंड ले सकती हैं आगे situation क्या होगी dismissible होगा या यह इसको they will be appreciating it and the judge will admit it यह definitely पटाप एक स्टैंड जरूर लीजिए जरूर आगे आए और शायर आप जानती भी होंगी कि वो लड़का कौन है जिसने आपके साथ इस तरीके से बद सलूकी की है प्लीज उसका नाम उस अक्यूस्ट का नाम पूरी मीडिया में सामने लेकर आईए यह हम जैसी लड़कियां जो चुप करके बैसती हैं और कहती है कुछ नहीं कोई बात नहीं यह उसी चीज का नतीज़ा है विक्तिमाइजेशन है यह और आप रहने के बात ही एक्स्थर देखा जाता है कि ऐसी बाते बढ़ती चली जाती है और कोई इस बात का अंदाज़ा नहीं लगाता कि उसने क्या इस पुड़ दे दिया है और आप खुद उस अपराद में हिस्सा दे रहे हैं अगर आपने ऐसा कुछ किया है कोई पोस्ट आपने शेयर की है चली ये तो बात ही कि आखिर किस तरह से मानसिक्ता बदल रही है ऐसे लोग मौजूद हैं जो खुद को बहुत समझदाई समझते हैं लेकिन समझदाई धरी की धरी रह जाती है जब कुई ऐसी पोस्ट को आप लाइक कर देते हैं तो आप बचिया सकनने से लेकिन क्या कुछ हो सकता है किसी नाम के आसपास अगर कोई केस लजना चाहे मानहानी का मुकदमा करे तो क्या रास्ता है आखिर इंसाफ पाने का लेकिन उससे पहले हम आपको दिखा देते हैं जब ये बात इतनी बढ़ गई तो कहां कहां पहुची आपको याद होगा इंगेंट और भारत का वैच हुआ टेस में चल रहा था कमेंटरी बॉक्स में वहां भी बात चले सोरम गुपता बेवफ़ा है किसने पूचा ये देखी आप किस पहां कपिल देव ने जवाब दिया वीएस लक्षमन थे किरन भारे भी मौझूद थे किरन भारे भी मौझूद थे कि अलेजिटली ऐसे चलती है कहानिया क्यों है बेवफ़ा अगर है तो आप बोल रहे है उसी वज़े से मुझे यकीन है कि वो बेवफ़ा है विकार आकाश चुका तभी गलत नहीं बोल सकते है हमारे प्रोडूसर साब नितिन अंगुलकर जी क्यों है बेवफ़ा कुछ आइडिया आपने भी सुना है इन सोनु गुपता जी के बारे में नहीं हो ज़की ना बाजी ये गलत गलत अफाय है जो गलत है कि उस सोनु और गुपता बेवफ़ा है नो चार्ड वही तो मजाग के बीच में ये भी जाहिर किया कि आप इस तरह का जो मजाग है उसे मजाग में ही ले उसके आसपास ना जाए लिकिन अरुचा अगर कोई लड़की जिसका नाम सोनम है चाहे हो भले ही गुपता हो या कपूर हो किसी भी खांदान से हो कितनी बुरी बात है कि आप उस पर अगर मानहानी या महिलाउस्पीडम ये तरह कोई मुकदमा करना चाहें तो क्या ये ठोस प्रमान की जरूत पड़ेगी या अपर ये काफी है जो कुछ चीजें आसपास हुई है क्योंकि ठेस पहुची किसी के मान को संबान को देकि डोक्यमेंटेशन तो होती है वो तो फाइल करनी पड़ेगी और वो चीजें भी लाकर दिखानी पड़ेगी देखें आप शियू मोटो लिया जाए पर अगर शियू मोटो तब लेते हैं जब जो लड़की है वो नहीं करना चाहे या जो विक्टम है वो नहीं करना चाहे तो उसके बिहाब पर कोई दूसरा करते है तो इसलिए पुलिस ले ले लिया स्यो मोटो जजेजे खुद ले लेते हैं वो लॉयर्स अब लोग ले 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 तो अगर वो चाहती है तो वो इसको मैंने पहली कहा है कि आप जरूर लेकर आए डोकिमेनेशन हो ही चाहिए आप सासमें अज परूफ होना चाहिए चाहे वो चीज कितनी भी पता हो, तब भी भी निर्भया का काश जब कांड हुआ था, तो भी कितनी documentation हुआ, कितना evidence चाहिए था, कि यह करना है वो करना, विकोज जो court है वो proof मांगता है, और यह definitely इसको एक बारी, मैं कहूंगे कि एक बारी stand दिया जा सकता है, we can always challenge the court, we can always challenge the authority, तो हम दो जरूर कर सकते हैं, और आगे वो dismiss होगा, यह admiss होगा, admissible होगा, deformation के अंदर जा सकती है, अपने संभिधान से related, अपनी freedom से, अपनी खन्न हो रहा है, उससे related पर जा सकती है, तो यह articles हैं हमारे पास, हमारे पास अपना basic rights हैं हमारे, तो fundamental rights हैं, यह सब उन जगाहों पर खराब होते हैं, और IPC के sections लग जाते हैं, तो यह एक बारी तो definitely she can go है, और I can always say that कि अगर चरणा है, तो PIL file हो सकती है, जिसमें सारी सोनम के नाम, क्योंकि एक सोनम से सारी जितनी लड़किया सोनम में उनका नाम खराब होता है, तो either it can go as a rip petition by the individual, और it can go as a PIL for all the सोनमs. और हम अक्सर यह देखते हैं, कि जब कोई ऐसा content तो किसी social networking side पर viral होता है, जिससे लोग को नुक्सान हो, जहां कोई property नुक्सान हो रही हो, लोगों को गलब संदेश आता है, तो बहुत चल्दे कहते हैं, बैन होना चाहिए, यह दुबारा नहीं दिखना चाहिए वीडियो तो यहां हम cyber cell का रोल कहां देखते हैं? जनेरेशन को क्या सिखा रहे हैं? हम अपने बच्चों को क्या सिखा रहे हैं? हम बच्चों को कहें कि यहां लिखो, नोटों के उपर लिखो, हम भी बच्चों के ओपर लिखो, हम कहां कह रहे हैं? तो आपके घरों पर भी लिखेंगे? आप इसका मतलब उसको शुरू से आ तो तुम उसकी कांसलिंग करवाते, उससे बात करते, चीजों को करते, दुनिया के सामने तुम कभी प्यार किया है नहीं तुमने, तुमने तुमने दुनिया के सामने उसको पूरा ओपन कर दिया, और वो भी इस तरीक ऐसे की, you try to take a revenge on it, जैसे pond revenge आता है, तो यह तो, क्या कि अब कुछ प्यार कि आपने, इसको प्यार नहीं कहते हैं, और बेवपा है, बेवपा नहीं है, यह चीज दुनिया में कोई इंटरस्टेट नहीं है आपकी बात को समझने के लिए, अभी भी आप में कोई इंटरस नहीं ले रहा है, आप सोच रहे हैं ये, कुछ भी होगा, लाइन ने हो भी गया है पट इस नोग इन इंटरस्टेटिंग आज बात है कल को भूल जाएंगे बच तेंग इस कि आपको यह बात समझना बहुत जरू है कि यह निद है और उस सब लोगों को जो लोगी चीज को पर लिख रहे हैं प्लीज गोटो गुट साइकालोजिस्ट इस ने गुट है आप इस ने चीज लिख रहे हैं यह कहीं गलप है आपको यह समझना चाहिए कि आप क्या कर रहे हैं इसका मतलब आप में कहीं न कहीं एको दिमाद के बिना फॉलो करने की आदत है और जिस लड़के ने यह लिखा है जिस परपिटर ने लिखा है जिस ने लिखा है एक चीज उसको यह समझना चाहिए कि तुम्हें कहीं न कहीं प्राब्लम है और आपको यह इस तरह से लिख देने से आपकी जो मुश्किलती वासान नहीं हुई वो लड़की वापस नहीं आ गए होगी आपके जिंदगी में और उसके बाद दुबारा से आप उसी चीज को लिख रहे हैं कि जहां पर अगर हम मेरे खासे नए लोट पर भी सेम एस से राइटिंग ती उसी राइटिंग से लिखा है तो यह क्या हो गया इतनी आपने हिम्मत है तो आप सामने आपके बात कीजिए अब आप करिये बिवताईए मीडिया को मेरी ये शकल है पीछे मास्क के पीछे रहकर अनॉनिमिटी में आप इकाम कर रहे हैं तो इसका मजब आपे तो और ले कि रहे हैं रहे हैं इस नाम को क्यों उठाला गया है और क्यों लोगों को ठेस पहुंचनी चाहिए इस बात से मैं सोचना चाहिए कि उनकी मां उनकी बहन का भी नाम सोनम गुपता हो सकता था बिल्कुल गलत है किसी भी लड़की के लिए ये टाग होता है जो बेवफा वो बहुत गलत है मुझे पर्सनली ये लगता है मेरे इसाफ से सोनम गुपता का इन्होंने शैला रखा है विच इस कंप्लीटली यू नो बहुत ही बगवास चीज है एंसा कुछ करना चाहिए हमारी करन्सी है अब हमें अपनी करन्सी को शंभाल करना चाहिए उस करन्सी पर कुछ लिखकर उसको वेस्सनी करना चाहिए यार ाजक़ बतनाम करना इस गलत जर्ट कि आप जब जच जाए उसको बडाल रहा है इसा है कि सोनम गुपता बेवफ़ा है अगर वो बेवफ़ा है तो कोई आसी बात नहीं है यार सारी आजकल होते हैं आजकल का ट्रेंड ही ऐसा चल रहा है तो आप किसी की इंसल्ट मत कीजिए ना आप अपने व्यूस अपने तक रखिया आप नोट के उपर डाल रहे हैं किसी की इसी मेरे साथ से बहुत गलत है और सबसे इंपॉर्टेंट हमारी करेंसी जो खराब हो रही है क्योंकि और इंफेक्ट किसी को भी ना वो नोट भी accept नहीं करने चाहिए हूँ क्योंकि उससे करेंसी भी मतलब खराब हो रही है और और ऑपने लडगी का नाम होगा और वो बरनाम उस्टर्स को इस बात का कि आप किसी के नाम पर क्यों मजाग कर रही हैं, किसी के नाम को क्यों बदनाम कर रही हैं, क्यों किसी को बार बार आप नाम शेर करके और ऐसा भद्दा मजाग करके परिशान कर रही हैं आप सभी से रिवेदन है करिंसी पर तो क्या किसी भी मॉन्यूमेंट पर किसी भी इमारत पर ऐसा कुछ मत लिखिये जिसमें आप अपराधी बन जाएं या पराध से कम नहीं कि आपने किसी को सरेरा ऐसे बनाम कर दिया और उसके बाद क्या किसी पोस्ट करने वाले को आभास नहीं हुआ कि किसी लड़की के नाम पर आपने इतना बड़ा मजाग कर दिया जिसका जीना दुश्वार हो रहा होगा समाद उसे किस निगा से देख रहा होगा अनुचा एक आखरी सवाल आपसे है जो लोग इस भेरचाल में हिस्सा बने और जो लोग इस भेरचाल से अलग हैं उनको क्या कहना चाहेंगी कि आखिर भेरचाल पर भारी नहीं पड़ पाई वो लोग जिनों नहीं किनारा किया इस बात से देखें हमेशा से मैं कहते हूँ बहुत खुशूरत चीज़ है आप हमेशा देखें उन लोगों से आप जाकर हमेशा बात कीजिए कि जो लोग क्रिमिनलिटी में नहीं आएं situation सबके लिए एक same है कुछ लोग क्रिमिनल्स बन गए और उन्हीं में से कुछ लोग क्रिमिनल्स नहीं बने बहुत कम होंगे जो क्रिमिनल्स का रास्ता लेते हैं क्रिमिनालिटी का रास्ता लेते हैं और बहुत तादार जादा है जो क्रिमिनालिटी का रास्ता नहीं लेते हमेशा ये मत पूछे कि क्रिमिनल क्रिमिनल क्यों बना आप ये पूछिए कि वो ही same situation थी, वो ही सब कुछ, वो आदमी criminal कैसे नहीं बना, कैसे क्या सोचा, उसने क्या तरीका रहा, जो उसने उस चीज़ को छोड़ा, अपने आपने सुधार लाया, तो कि जो वो सुधार अपने आपने लेकर आया और उसने नहीं करा, वो ही चीज़ तो चाहिए हमें, जो हम criminals को सुधार बनाकर, उनको reform कर सकते हैं, और उनको society में लेकर आ सकते हैं, और मेरे लिए ये बहुत अच्छी बात है, I really feel good कि जो लोगों ने लिखा नहीं, वो एक sensible लोग हैं, वो अपनी fundamental duty जानते हैं, fundamental right तो हम सब जानते हैं, पर DPSP में ये भी ल सकते हैं, इसलिए fundamental duty आप नहीं करेंगे, तो अपने आप में जानत कर देखिए, ये वो जगा है, ये वो चीजे हैं, जो duties हमारा धर में हमें करना चाहिए, इसके लिए कोई भी media vector ये special आपके लिए program न चलाए, आपको खुद समझना चाहिए, we are sensible enough, we are matured citizens, और आपको ये स ने ये सब चीजे नहीं लिखी और प्रूब किया, कि they are very sensible और कई लोग ऐसे भी हैं, जो ये मेरे देख भी नहीं पाते होंगे, जिन लोगों को पता भी नहीं है, उन लोगों ने भी नहीं लिखा, और ये वो आदमी लिखकर चला गया, जो अपने आपको educated कहता होगा, जो knowledge रखता होगा, और उसके बावजूद ऐसा काम कर गया, जो criminality breed करेगा, जो लोग देख रहे हैं, हम उमीद करते हैं कि लोगों इस बात को बहतर समझा होगा, कि आखिर किसी को मजाग बनाने के पीछे, एक हद तो आप ना पी एक रास्ता तो रखिये, पैमाना तो रखिये मजाग बनाने कारूजा, बहुत दों शुक्रे हैं हमेरे पास आप आजाएं, लेकिन आपको एक वीडियो हम दिखाते हैं कि ये मजाग यहां तक मेहीं, कहां तक पहुंच गया, रास्ता देखिये इसका भाईयो भेनो, नमस्ते, मुई यह पता चला है, कि सौनम गुप्ता बेवफा है, भाईयो भेनो, पुरा देख मानता है, कि सौनम गुप्ता बेवफा है, लेकिन क्या यह बात ऐसे कहनी चाहिए क्या, क्या नौट पे लिखना चाहिए क्या, भाईयो भेनो मैं आपसे कहना क्या कभी अजार जी ने कहा क्या कि केजरिवाल बेवफा है क्या लिखा क्या उन्होंने कि केजरिवाल बेवफा है क्या कभी अडवानी जी ने ये कहा क्या कि मौदी जी बेवफा है क्या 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 मुझे तेरा जवाब दीजिए का फाई हो बहुत मित्रो कॉंग्रेस प बहुत बहुत धन्यवाद कामरगिला फिर जहादे हो कि आप किसी भी नाम के आजपास लिखने से पहले थोड़ा सोचिए कि आपके उस एक कदम से किसको कितना नुकसान पहुच सकता है कि अब तब आपकी आँख खुलेगी जब किसी को नुकसान वाके में पहुच जाएगा फिलहाल कलिकास पिशकश में इतना ही बने रही हमारे किसी की बेटी है लिखा आगे बढ़ाया कुछ और लोगों ने इसी तरह का कुछ लिखा उन्होंने दिनते आगे बढ़ाया और शायद उसने खुद जिसने पहली बार इसे लिखा था इसे आगे बढ़ाया एक तमास्या आसा शुरू हो गया सोनम गुपता बेवक्ता है कि कर इसी नूट से लेकर सोचल मीडिया तक कुछ लोग तमाशाई बने और कुछ लोग इस तमाशे को चक्खारे लेकर देखने वाले तमाश भी तेकिन क्या उन्हीं के घर में इसी नाम भी कोई मा पत्नी बहन या बेटी होती तो उन्हें यू चक्खारे लेना या इसे यू आगे बढ़ाना नवारा फूता हूँ तरासो चीए